Very good afternoon Embibers, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं aashish kushwah आप सभी का Embibe में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कैसी चल रही है आप सबकी तैयारी? मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज की इस क्लास में हम लोग यूनिट, डायमेंशन एंड इंस्ट्रूमेंट पढ़ने वाले हैं। तो अगर क्लास लाइव हो गई हो, मेरी आवाज प्रॉपर आप तक आ रही हो तो कोई भी मुझे कमेंट करके बता दे। हमारा जो ये बैच है ये है REGIMENT SERIES, जिसमें मैं aashish kushwah आप लोगों को जनरल Science कवर कर रहा हूं CDS और NDA के लिए। साकेत सर आपको मैथ, कासिफ सर आप लोगों को करंट अफेयर पढ़ा रहे हैं, CDS में अमित सर आप लोगों को इंग्लिश करा रहे हैं और NDA में यशी मैम आप लोगों को इंग्लिश करा रही हैं। अभिषेक सर आप लोगों को पॉलिटी एंड ज्योग्राफी और हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं। तो ये हमारे सभी टीचर्स हैं जो आप लोगों को अपने अपने सब्जेक्ट की तैयारी आप लोगों को करा रहे हैं। तो चलिए हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम यूनिट, इकाई और डायमेंशन यानी विमा पढ़ने वाले हैं। जी ऑल क्लियर है नितिन जी, थैंक यू। तो सबसे पहले हम यहां पर समझते हैं क्वांटिटी। क्वांटिटी क्या होती है, क्वांटिटी क्या होती है हम ये जानेंगे। कोई भी एक ऐसी चीज जिसको हम लोग नंबर से दिखा सकते हो वह क्या होगी, क्वांटिटी होगी। जैसे अगर मैं आपसे कहता हूं कि आज मैं बहुत खुश हूं, तो क्या मैं अपनी हैप्पीनेस को किसी नंबर से रिप्रेजेंट कर सकता हूं? आप कहेंगे नहीं। अगर मैं आपसे कहता हूं कि मेरा वेट 70 केजी है, तो देखिए मैंने यहां पे 70 यानी 70 एक नंबर आप लोगों को दिया। तो कोई भी एक ऐसी क्वांटिटी मतलब प्रॉपर्टी जिसको हम लोग नंबर से दिखा सकते हैं उसको हम लोग क्वांटिटी कहते हैं। जैसे लेंथ को हम नंबर से दिखा सकते हैं, वेट को हम लोग जैसे मास हो गया इसको हम लोग नंबर से दिखा सकते हैं, फोर्स को हम लोग नंबर से दिखा सकते हैं। तो ये सब क्या होती हैं, क्वांटिटी होती है। अब क्वांटिटी के आगे मैं एक वर्ड लगा देता हूं, फिजिकल क्वांटिटी यानी भौतिक राशियां। तो भौतिक राशियां क्या होती है, एक तरीके से कॉम्बिनेशन होता है। यानी अगर मैं यहां पे कहता हूं कि मैंने आज जो है टमाटर खरीदे हैं, टमाटो खरीदे हैं और मैंने 5 केजी टमाटो खरीदे हैं, तो आप देख सकते हैं कि मैं यहां पर मास को किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूं, एक नंबर से रिप्रेजेंट कर रहा हूं। और यहां पर मैंने एक मानक लिया है जिसको हम लोग यूनिट भी कहते हैं, जो कि मास का यूनिट है। तो अगर मैं इसको यूनिट और न्यूमेरिकल वैल्यू से दिखा सकता हूं तो ये क्या हो जाएगा, ये कहलाएगा फिजिकल क्वांटिटी। उम्मीद करता हूं आपको क्वांटिटी और फिजिकल क्वांटिटी में फर्क समझ में आया होगा। तो यहां पर क्या मेंशन है, फिजिकल क्वांटिटी एक ऐसी प्रॉपर्टी है किसी भी ऑब्जेक्ट हो या सब्सटेंस हो या कोई घटना हो जिसको हम लोग न्यूमेरिक वैल्यू और एक स्टैंडर्ड रेफरेंस, जैसे हमने देखा कि हमने मास के लिए किलोग्राम, ग्राम वगैरह डिसाइड कर दिया, लेंथ के लिए हम मीटर, किलोमीटर, सेंटीमीटर डिसाइड कर दिया, मतलब कोई एक रेफरेंस होना चाहिए। तो अगर हम उसी रेफरेंस को यूनिट बोले तो अगर नंबर और यूनिट के साथ अगर हम किसी को रिप्रेजेंट करते हैं, चाहे वो ऑब्जेक्ट हो, सब्सटेंस हो या कोई फेनोमेना हो, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिजिकल क्वांटिटी बोलते हैं। उम्मीद करता हूं आपको क्वांटिटी और फिजिकल क्वांटिटी समझ में आ गया होगा। अब हम आगे चलते हैं। हमारी जो फिजिकल क्वांटिटी होती है वो दो तरीके से क्लासिफाइड की जा सकती है, एक स्केलर जिसको अदिश कहते हैं और एक वेक्टर जिसको सदिश कहते हैं। अब दोनों में फर्क क्या है? स्केलर क्वांटिटीज जो होती हैं उनमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, कोई डायरेक्शन नहीं होती है। जबकि अगर मैं वेक्टर क्वांटिटी की बात करूं तो वेक्टर क्वांटिटी के अंतर्गत वे फिजिकल क्वांटिटी आती हैं जिनके पास डायरेक्शन के साथ साथ मैग्नीट्यूड भी होता है। गुड आफ्टरनून सक्षम जी। जैसे आपको मैं कुछ एग्जांपल्स बताता हूं। अगर मैं बात करता हूं मास की, तो मुझे बताइए मास में क्या कोई डायरेक्शन होता है? नहीं ना, तो ये क्या हो जाएगा, स्केलर क्वांटिटी हो जाएगा। डेंसिटी जिसको हम घनत्व कहते हैं, क्या इसमें कोई डायरेक्शन होता है? नहीं, तो ये भी स्केलर हो जाएगा। टेम्परेचर, तो टेम्परेचर भी क्या हो जाएगा, स्केलर हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं स्पीड की, तो स्पीड में भी कोई डायरेक्शन नहीं होती, तो ये भी स्केलर हो जाएगा। वॉल्यूम, वॉल्यूम में भी कोई डायरेक्शन नहीं होगी, सिर्फ मैग्नीट्यूड होगा, तो ये अदिश स्केलर हो जाएगी। अब दूसरी तरफ अगर हम बात करते हैं यहां पर वेक्टर की, तो वेक्टर में क्या होगा, मैग्नीट्यूड भी होगा और डायरेक्शन भी होगी। जैसे अगर मैं बोलता हूं एग्जाम्पल के तौर पर आप लोगों को डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट मतलब विस्थापन। गुड आफ्टरनून पंकज जी। तो इसमें क्या है, मैग्नीट्यूड भी है। अगर हम कहते हैं कि हम 10 मीटर जो है नॉर्थ की तरफ गए, तो ये क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, यानी स्टार्टिंग पोजीशन और एंड पोजीशन के बीच की मिनिमम डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट होती है, जैसा कि मैंने आपको बताया। ऐसी फोर्स, फोर्स में भी डायरेक्शन होती है, तो ये भी वेक्टर हो गया। वेलोसिटी, वेलोसिटी में भी डायरेक्शन होती है, तो ये भी क्या हो गया, वेक्टर क्वांटिटी हो गई। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को स्केलर और वेक्टर के बीच में फर्क समझ में आया होगा। आपको स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी यहां पर समझ में आ गई होंगी। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक हम रेफरेंस लेते हैं, स्टैंडर्ड रेफरेंस, उसी स्टैंडर्ड रेफरेंस को हम क्या कहते हैं, यूनिट कहते हैं। यानी किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के लिए जो हम एक स्टैंडर्ड रेफरेंस का यूज करते हैं वह यूनिट बन जाती है। जैसे मास के लिए किलोग्राम का यूज कर लेते हैं, वो उसका यूनिट हो गया। ग्राम का यूज कर लेते हैं तो यह भी यूनिट हो गया। पाउंड का यूज कर लेते हैं तो यह भी यूनिट हो गया। लेंथ के लिए हम मीटर, सेंटीमीटर, फुट, इन सब का यूज करते हैं, तो ये सब क्या है, ये सब यूनिट कहलाती हैं, जो कि तुलना के काम आती हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, किसी भौतिक राशि के मापन में तुलना शामिल होती है तो एक निश्चित बुनियादी ढागे, जो बुनियादी ढांचा होता है उसके आधार पर हम एक मानक सेट करते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, यूनिट बोलते हैं। ठीक है। अच्छा, यूनिट की अगर हम बात करें तो यूनिट दो तरीके से हो सकती है। फंडामेंटल यूनिट जो मूल होंगी, जो किसी से प्राप्त नहीं होंगी, प्रॉपर उसी की होंगी, और ड्राइव्ड यूनिट हम उनको कहते हैं जो कि किसी के द्वारा प्राप्त की जाती है। देखिए, वैसे तो एसआई यूनिट हमारी सात तरीके की होती है, लेकिन फिलहाल हम एसआई यूनिट की बात नहीं करेंगे, हम मात्र तीन यूनिट की बात करेंगे और वह मूल यूनिट है। जैसे अगर हम बात करते हैं लेंथ की, लेंथ लंबाई, तो इसका यूनिट हम लोग किस में ले सकते हैं, मीटर में ले सकते हैं, है ना, एम से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ऐसी अगर हम बात करें मास की, तो मास का यूनिट हम किलोग्राम में ले सकते हैं, इसको हम एम से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसको हम केजी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हम समय की बात करते हैं, टाइम की, तो टाइम का यूनिट हम क्या ले सकते हैं, सेकंड, जिसको हम एस से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आपने देखा है ये जो तीन यूनिट मैंने आप लोगों को बताई हैं, ये फंडामेंटल यूनिट है, ये किसी से ली नहीं गई है, ये इनकी प्रॉपर यूनिट है। लेकिन अगर इन तीनों यूनिट की मदद से मैं कोई और यूनिट बनाता हूं तो वो ड्राइव्ड यूनिट होती है। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं डेंसिटी की, तो डेंसिटी क्या होता है, अगर मैं फॉर्मूले की बात करूं तो डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो हम देख सकते हैं मास किलोग्राम में होता है और वॉल्यूम जो होता है वो मीटर क्यूब में होता है। तो आपने देखा कि डेंसिटी की यूनिट किलोग्राम और मीटर क्यूब से मिलकर बनी हुई है, तो इसको हम लोग किस में डाल देंगे, इसको हम ड्राइव में डाल देंगे। ऐसे ही हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम यहां पर बात करते हैं, डेंसिटी हो गया हमारा स्पीड की, तो स्पीड जो होता है वह होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो आप यहां पे देख सकते हैं कि स्पीड का जो यूनिट बनेगा वो क्या बनेगा, मीटर पर सेकंड, यानी ये मीटर और सेकंड को मिलाकर बनाए, तो ये क्या हो गया, ये एक ड्राइव्ड यूनिट हो गया। जैसे अगर हम मोमेंटम की बात करते हैं तो मोमेंटम का फॉर्मूला होता है P equal to M V. तो आप देख सकते हैं इसकी यूनिट मास से किलोग्राम और वी से हो गया मीटर पर सेकंड। तो आप यहां पर देख रहे हैं कि मोमेंटम की एक पर्टिकुलर यूनिट नहीं है, तो ये क्या कहलाएगी, ड्राइव्ड यूनिट कहलाएगी। जैसे अगर मैं एक्सेलरेशन की बात करूं तो ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, तो ये मीटर और सेकंड से मिलकर बनी है, तो ये क्या है, एक ड्राइव्ड यूनिट है। बात समझ में आई? यानी अभी जो मैंने आपको फंडामेंटल यूनिट बताई है तीन, लेंथ, मास, टाइम, इनसे अगर हम कोई अदर यूनिट बनाते हैं इसकी हेल्प लेके, तो वह किस कैटेगरी में आ जाती हैं, वह ड्राइव्ड यूनिट में आ जाती हैं। क्लियर है सभी को? क्लियर सभी को? तो फंडामेंटल यूनिट जो पर्टिकुलर किसी से प्राप्त ना की गई हो उन्हीं की यूनिट हो, फंडामेंटल कहते हैं। लेकिन इन फंडामेंटल यूनिट्स की हेल्प लेकर अगर हम कोई और यूनिट बनाते हैं किसी फिजिकल क्वांटिटी की, तो वह ड्राइव्ड यूनिट कहलाती हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को फंडामेंटल यूनिट और ड्राइव्ड यूनिट में फर्क समझ में आया होगा और आपको ये समझ में आई होंगी। अब है क्या कि ये जो हमारी यूनिट्स हैं इनको तीन सिस्टम में डिवाइड किया गया था स्टार्टिंग में एसआई से पहले, ठीक है। तो एक है एफपीएस, जिसमें फुट होता है, पाउंड होता है, सेकंड होता है। फुट हो गया हमारा लेंथ के लिए, पाउंड हो गया हमारा मास के लिए, और सेकंड हो गया हमारा टाइम के लिए। ऐसी एक सीजीएस पद्धति होती है, सीजीएस सिस्टम होता है, सी से सेंटीमीटर, जी से ग्राम, है ना, और एस से सेकंड। एमकेएस, एमकेएस सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, मीटर, किलोग्राम, सेकंड। अच्छा, ये जो एमकेएस पद्धति है, इसी का एमकेएस सिस्टम जो है अपग्रेड वर्जन हम बोल सकते हैं एसआई को, यानी एसआई यूनिट जो होती है वो एमकेएस का ही एक अपग्रेड वर्जन है। तो अलग-अलग देश अपनी अपनी यूनिट्स को इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर मैं इंग्लैंड की बात करूं तो ये लोग एफबीएस पद्धति को इस्तेमाल करते हैं। अगर मैं इंडिया में बात करूं तो हम लोग एसआई यूनिट और एमकेएस यूनिट को फॉलो करते हैं। तो ये हमारे तीन सिस्टम हो गए जो आप लोगों को समझने थे, ठीक है। अब मैं यहां पर बात करने वाला हूं एसआई यूनिट की। देखिए, मैंने आप लोगों को एसआई यूनिट बताने से पहले फंडामेंटल यूनिट कितनी बताई थी, तीन। तो वह तीन यहां पर मेंशन है, लेंथ, मास एंड टाइम। इनका आप लोगों को पता है मीटर, किलोग्राम, सेकंड होता है। लेकिन अब अगर हम एसआई यूनिट की बात करते हैं तो कुछ एक्स्ट्रा यूनिट हमारी यहां पर फंडामेंटल ऐड हो जाती है। जैसे इलेक्ट्रिक करंट का एम्पियर हो गया एसआई यूनिट, टेम्परेचर का केल्विन हो गया, केमिस्ट्री में आप लोग मोल पढ़ते हैं तो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस हो गया, मोल हो गया, और ल्यूमिनस इंटेंसिटी का एसआई यूनिट क्या होता है, कैंडला होता है, जिसको हम किससे दिखाते हैं, सीडी। देखिए, तो ये सब इनके क्या है, साइन है, सिंबल है, साइन बोल दीजिए, सिंबल बोल दीजिए। तो एसआई यूनिट आपको समझ में आ गई। तो ये सात एसआई यूनिट आप लोगों को याद रखनी है। अब मैं आप लोगों को कुछ सप्लीमेंट्री यूनिट्स बताने वाला हूं। सप्लीमेंट्री यूनिट्स मतलब अगर मान लीजिए आप टू डी में कोई फिगर लेते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपकी मम्मी ने एक आपको ब्रेड दी, रोटी दी, आप घर में खाना खा रहे हैं, रोटी दी, तो आप इसको जब इसके एक सेगमेंट को निकालेंगे इस तरीके से, तो यहां पर जो ये एंगल बनेगा एम्बाइबर्स, ये एंगल आप लोगों का क्या होगा, प्लेन एंगल होगा, समतल कोण होगा। और इसको आप किससे दिखाएंगे, रेडियन से, और इसका सिंबल क्या होता है, आरएडी होता है। लेकिन अगर यही आपके पास कोई थ्री डी ऑब्जेक्ट है, जैसे मैं आप लोगों को वाटरमेलन का एक एग्जांपल देता हूं, तरबूज का। तो जब हम तरबूज यानी वाटरमेलन खरीदते हैं तो हम ये देखते हैं कि क्या ये लाल है, मीठा है, तो हम उसमें एक सेगमेंट उसका निकालते हैं कट लगा के, या दुकान वाला निकालता है, तो वह क्या होता है, वह सॉलिड एंगल होता है, जिसको हम लोग स्टेरेडियन से पहचानेंगे। समझ में आया? यानी अगर आपके पास एक रोटी है, उसमें से आप एक सेगमेंट काट रहे हैं प्रॉपर एंगल पे, तो आप समतल कोण प्लेन एंगल पे उस सेगमेंट को काटेंगे। और यही आपको थ्री डी शेप में मान लीजिए स्फेयर है, वहां से अगर आप कोई भाग सेगमेंट निकालते हैं तो जिस एंगल पे आप निकालेंगे उस एंगल को स्टेरेडियन बोला जाएगा। तो ये दोनों पॉइंट क्लियर हो गए आप सभी के, ठीक है। तो आप लोगों को यूनिट समझ में आ गई। अच्छा, यूनिट की एक खासियत है, यूनिट एंड डायमेंशन चैप्टर को हमें अलग से पढ़ने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती है। जैसे हम लोग चैप्टर पढ़ते जाते हैं वैसे वैसे हमें यूनिट्स जो हैं याद होती जाती है। जैसे हम हीट चैप्टर पढ़ते हैं तो हीट चैप्टर में हमें पता चल जाता है टेम्परेचर की यूनिट कैल्विन है, अदर यूनिट्स भी है, सेल्सियस वगैरह भी हैं, फ़ारेनहाइट्स वगैरह भी हैं। हम हीट पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है जूल है, कैलोरी है। तो हम जैसे जैसे चैप्टर्स को पढ़ते हैं, मान लीजिए अब हम electricity का चैप्टर पढ़ रहे हैं तो वहां से हमें पता चल जाएगा कि रेजिस्टेंस का यूनिट ओम है, पोटेंशियल डिफरेंस का यूनिट वोल्ट है, ठीक है। ये हमें पता चलते जाते हैं। इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट जो है वो एम्पियर है और जो चार्ज होता है उसका यूनिट कूलाम है। तो जैसे हम चैप्टर्स को पढ़ते हैं वहां पर हमें हर एक फिजिकल क्वांटिटी के आगे उसकी यूनिट बताई जाती है। अब मैं आपको तीन एस्ट्रोनॉमिक यूनिट बता रहा हूं, यानी खगोलीय इकाइयां, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जो कि आपके एग्जाम में पूछी जाती है। तो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट का मान होता है 1.495 into ten to the power eleven metre, आपको याद रखना है। एक लाइट ईयर की वैल्यू होती है 9.45 into ten to the power fifteen. Parsec जो होता है वो सबसे दूर का डिस्टेंस होता है, सबसे बड़ा डिस्टेंस होता है। तो इन यूनिट्स को हम लोग क्या और क्यों इस्तेमाल करते हैं, यानी जैसे मान लीजिए हमारी पृथ्वी के बाहर ब्रह्मांड में मान लीजिए कोई तारा है, कोई स्टार है या कोई गैलेक्सी है, तो अगर हमें उसकी डिस्टेंस नापनी है तो हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स को, जैसे एयू हो गया, लाइट ईयर हो गया, पार्सेक हो गया, इन्हें हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ स्क्रीन पर देखिए मैंने आप लोगों को कुछ यूनिट्स दी हैं, आप देख सकते हैं, ठीक। तो यहां पर दिया गया है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो है लेंथ की होती है, डिस्टेंस और लेंथ एक ही बात है, जो हम अर्थ और सन के बीच निकालते हैं। तो अर्थ और सन के बीच में एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट ये है। अच्छा, एक वर्ष में प्रकाश जो दूरी तय करता है वैक्यूम में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक लाइट ईयर बोलते हैं। ये मान हम लोगों को पता होना चाहिए। और जो पार्सेक है यह यूनिट है लेंथ का और सबसे बड़ी लेंथ का यूनिट है, मतलब लेंथ का ये सबसे बड़ा यूनिट है सोलर सिस्टम में। तो एक पार्सेक जो होता है 3.086 ten to the power sixteen होता है, आप देख सकते हैं कितना बड़ा है। और अगर मैं लाइट ईयर और पार्सेक का कंपैरिजन करूं तो एक पार्सेक की वैल्यू होती है 3.262 अप्रॉक्स में लाइट ईयर के, ठीक है। अभी जैसे एक बच्चे का डाउट है, वह मेरे से पूछ रहा है कि सर सीजीएस और एमकेएस में क्या फर्क है। देखिए सिंपल फर्क है, समझिए। एक्चुअली क्या है, ये एक सिस्टम है। जैसे मैं कह रहा हूं कि आप मुझे एक्सेलरेशन का यूनिट बताइए, आप मुझे किसका यूनिट बताइए, एक्सेलरेशन का यूनिट बताइए। थोड़ा मैं इधर नीचे लिख देता हूं इसको। देखिए मैंने एक स्टूडेंट से कहा कि स्टूडेंट आप मुझे एक्सेलरेशन यानी त्वरण का यूनिट बताइए, ठीक है। तो एक स्टूडेंट थे जिनका नाम था आशीष, उन्होंने क्या किया, उन्होंने आंसर दिया सर ये हो जाएगा सेंटीमीटर सेकंड स्क्वायर। फिर मैंने एक और स्टूडेंट से पूछा, उनका नाम था महेश, उन्होंने इसी एक्सेलरेशन का आंसर दिया मुझे सर मीटर सेकंड स्क्वायर। तो क्या मतलब है इसका, मतलब जो आशीष ने आंसर दिया है वह सीजीएस सिस्टम के अकॉर्डिंग दिया है और जो महेश ने आंसर दिया है वो एमकेएस सिस्टम के अकॉर्डिंग आंसर दिया है। बात समझ में आ रही है? जैसे हम फोर्स की बात करते हैं, हम किसकी बात करते हैं, फोर्स की बात करते हैं।
तो फोर्स का देखो, अगर कोई एसआई यूनिट में आंसर देगा तो न्यूटन दे देगा, न्यूटन। अगर मैं बोलता हूं कि भाई सीजीएस में बताइए तो वह इसका आंसर क्या दे देगा सीजीएस में, क्योंकि किलोग्राम नहीं लेते हैं वहां, ग्राम लेते हैं मास के लिए, लेंथ के लिए सेंटीमीटर लेते हैं और टाइम के लिए सेकंड लेते हैं, है ना। अगर कोई इसका आंसर एमकेएस में देगा तो वो मास को किलोग्राम में कंसीडर करेगा, लेंथ को वो मीटर में कंसीडर करेगा और टाइम को वो किस में कंसीडर करेगा, सेकंड में कंसीडर करेगा। सिंपल है। तो यही डिफरेंस है सीजीएस और एमकेएस में। हमें पूछा क्या गया है, जैसे मान लीजिए हमसे एग्जाम में पूछा गया है कि हमें आंसर सीजीएस में देना है, तो उस वक्त हम लेंथ के लिए सेंटीमीटर इस्तेमाल करेंगे। मान लीजिए हमें आंसर एमकेएस के अकॉर्डिंग देना है तो उस वक्त हम लेंथ के लिए मीटर इस्तेमाल करेंगे। यूनिट सब सेम है लेकिन अलग-अलग इनके नापने के सिस्टम अलग-अलग है। अब हम बात करते हैं किसकी, डायमेंशंस की बात करते हैं। तो डायमेंशन बहुत सिंपल है। देखिए मैं आप लोगों को एक बात क्लियर कर दूं, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का अगर आपको फॉर्मूला मालूम है, ठीक है, अगर किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का आपको फॉर्मूला मालूम है तो आप उसका यूनिट का आंसर दे देंगे और आप उसके डायमेंशन का भी आंसर दे देंगे। फॉर्मूले पे ही बेस है कि हम डायमेंशन और यूनिट का आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं दे पा रहे हैं। देखिए यहां पर मैंने सारा मेंशन कर दिया है आप लोगों को ऑलरेडी, आप देख सकते हैं कि लेंथ के लिए एल डायमेंशन होती है, मास के लिए एम होता है, टाइम के लिए टी होता है, इलेक्ट्रिक करंट के लिए ए होता है, है ना, और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए मोल होता है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी के लिए हम सीडी यूज करते हैं। अब आप समझिए मैं क्या कहना चाह रहा हूं। जैसे एग्जामिनर मेरे से पूछता है कि स्पीड का विमा क्या होगा, डायमेंशन क्या होगा। पहला एग्जाम्पल यही है एग्जामिनर का मेरे से कि बताइए कि स्पीड का डायमेंशन क्या होगा। तो स्पीड का डायमेंशन का आंसर मैं तभी दे पाऊंगा जब मुझे स्पीड का फॉर्मूला पता होगा। तो स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस, डिस्टेंस बोले तो लेंथ और अपॉन में टाइम। तो देखिए यहां से मैं आंसर दे पा रहा हूं यूनिट का। क्या मैं यूनिट का आंसर दे पा रहा हूं? जी हाँ, मैं यूनिट का आंसर दे पा रहा हूं क्योंकि मुझे फॉर्मूला पता है डिस्टेंस मीटर में होती है और टाइम सेकंड में होता है। तो क्या मैं डायमेंशन का भी आंसर दे पाऊंगा? जी हाँ, अगर मुझे फॉर्मूला पता है तो मैं डायमेंशन का भी आंसर यहां पर दे पाऊंगा। कैसे? थोड़ा सा मैं गायब हो जाता हूं जिससे आपको ये दिखे। बिल्कुल दे पाऊंगा। तो आप लोग जानते हैं कि जो डिस्टेंस होती है वो लेंथ होती है, उसके लिए डायमेंशन एल इस्तेमाल होती है और जो टाइम होता है उसके लिए टी इस्तेमाल होती है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं? एल टी, टी ऊपर आएगा तो इन्वर्स हो जाएगा, मैथ वाले सर ने आपको बताया होगा। तो हम इस तरीके से इसकी डायमेंशन का भी आंसर दे सकते हैं। यानी ये टोटली किस पर डिपेंड होता है? ये टोटली डिपेंड होता है हमारा फॉर्मूले पे। अब जैसे मान लीजिए आपसे कोई ये पूछ रहा है व्हाट इज द डायमेंशन, ठीक है, what is the dimension, dimension of acceleration, बोले तो त्वरण का विमा क्या होगा। मान लीजिए आप लोगों से यही पूछ लिया कि त्वरण का विमा क्या होगा, तो आप क्या करेंगे? तो आपके लिए जरूरी है कि सबसे पहले आप फॉर्मूला निकालें। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है ए इक्वल टू, क्या होता है एक्सेलरेशन का फॉर्मूला, या यूनिटी बता दीजिए, यूनिटी बता दीजिए आप लोग एक्सेलरेशन का। तो एक्सेलरेशन का जो यूनिट होता है, अगर मैं उसकी बात करूं तो इसका यूनिट होता है मीटर सेकंड स्क्वायर। तो आप लोग जानते हैं मीटर लेंथ के लिए होता है, मीटर किसके लिए होता है? लेंथ के लिए होता है। लेंथ के लिए डायमेंशन क्या होता है? एल। और टाइम के लिए क्या होता है? टी। और स्क्वायर है तो टी का स्क्वायर। तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं? इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। बात समझ में आई? अब मान लीजिए आपसे एग्जामिनर कहता है, मैं एक एग्जांपल और लेता हूं, what is the dimension, ठीक है, what is the dimension of force, यही आपसे पूछता है एग्जामिनर, फोर्स की। तो आपको जब इसका आंसर देना होगा तो सबसे पहले आपको फोर्स का फॉर्मूला पता होना चाहिए, F इक्वल टू ए में। जैसे एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, v माइनस के u अपॉन टी होता है, तो यहां से हमने निकाला, बात समझ में आ रही है, v माइनस के u अपॉन टी। तो अगर हमें फॉर्मूला पता है तो हम आंसर दे पाएंगे। जैसे अगर मैं इसके यूनिट की बात करूं तो क्या मैं फोर्स का यूनिट बता पाऊंगा? क्योंकि हाँ मुझे पता है मास किलोग्राम में होता है और एक्सेलरेशन यानी त्वरण जो होता है वो मीटर सेकंड स्क्वायर में होता है। देखिए मैंने कितने आराम से आंसर दे दिया क्योंकि मुझे यहां पर फॉर्मूला मालूम था। तो क्या मैं इसकी डायमेंशन का भी आंसर दे सकता हूं? बताइए। अगर मुझे फॉर्मूला पता है तो हम कहेंगे जी हाँ, हम इनके डायमेंशन का भी आंसर दे सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं किलोग्राम के लिए इस्तेमाल करते हैं एम डायमेंशन में, मीटर के लिए इस्तेमाल किया जाता है एल और टाइम के लिए इस्तेमाल किया जाता है टी। तो हम यहां पे क्या आंसर दे सकते हैं, M L T minus two, इस तरीके से। देखिए हमने डायमेंशन यहां पे निकाल ली कि नहीं निकाल ली, बात समझ में आई सभी को? तो अगर हम लोगों को फॉर्मूला पता है तो एम्बाइबर्स आप बिलीव करिए कि आप बहुत आराम से जो है डायमेंशन का आंसर, सॉरी डायमेंशन का आंसर आप लोग बहुत आराम से दे पाएंगे। जैसे अभी हम और एग्जांपल कंसीडर कर लेते हैं, टेंशन मत लीजिए, हम आपको और एग्जांपल कराते हैं। जैसे आ, मैं पेन सेलेक्ट कर लेता हूं, what is the dimension, dimension of, किसकी डायमेंशन निकालनी बताइए? प्रेशर की निकालते हैं, प्रेशर, ठीक है, प्रेशर की निकालते हैं।
प्रेशर। तो क्या हमें प्रेशर का फॉर्मूला पता है? जी पता है। ये क्या होता है? फोर्स अपॉन एरिया होता है। तो देखिए अगर आप लोगों को फोर्स का डायमेंशन पता है, जो कि अभी हमने निकाला था M L T minus two, तो उसको सीधे लिख दीजिएगा। और एरिया का क्या होता है? एरिया मीटर का स्क्वायर होता है, है ना, तो एम मीटर यानी लेंथ, तो ये लेंथ का स्क्वायर हो गया। तो यहां से हमारा फोर्स का डायमेंशन क्या आ जाएगा, देख पा रहे हैं आप लोग। अब यहां पे कोई बच्चा कहेगा कि सर हमको फोर्स का तो पता ही नहीं है, हमको तो फोर्स का पता ही नहीं है, तो फिर हम क्या करेंगे सर जब हमें फोर्स का नहीं पता होगा। तो अगर आपको किसी का नहीं पता है तो आप उसको इंडिविजुअली निकाल लीजिएगा। जैसे अभी आपको फोर्स का डायमेंशन नहीं पता है तो आप उसको इंडिविजुअली इस फॉर्मूले से सॉल्व कर लीजिएगा। F equal to M S A, M जो होता है किलोग्राम होता है, ए जो होता है मीटर सेकंड स्क्वायर होता है। किलोग्राम के लिए एम, मीटर के लिए एल और सेकंड के लिए टी होता है, जो ऊपर आएगा तो माइनस के टू हो जाएगा। तो आप इंडिविजुअली इसको अलग सॉल्व करके यहां पर पुट कर सकते हैं। क्लियर हुआ आप सभी को? तो देखिए मैंने आप लोगों के लिए जो है यहां पर फोर्स का, अब ऐसे ही मैं आप लोगों के लिए मोमेंटम का भी निकालता हूं। मोमेंटम बोले तो इसको हम लोग संवेग बोलते हैं, मोमेंटम। तो मोमेंटम संवेग जो होता है इसका फॉर्मूला होता है P equal to M V. तो आप यहां पर जब इसका डायमेंशन निकालेंगे तो मास के लिए आप m लिखेंगे और v क्या होता है, अगर आपको v का नहीं पता तो आप v का फॉर्मूला लिख दीजिए, वेलोसिटी होता है डिस्टेंस, या आप इसका डिस्टेंस अपॉन टाइम आप ऐसे लिख सकते हैं। आपको पता है डिस्टेंस मीटर में होता है, टाइम सेकंड में होता है, तो आप यहां पर इसका अलग से भी निकाल सकते हैं इंडिविजुअली इस तरीके से। तो आप इसे लिख सकते हैं एल टी माइनस वन। तो अगर आपको कोई डायमेंशन नहीं पता है किसी छोटे फिजिकल यूनिट का तो आप वैसे भी निकाल सकते हैं। तो यहां से भी आप इसे लिख सकते हैं और फिर आप इसे कंबाइन करके लिख सकते हैं M L T minus one. तो इस तरीके से आप एग्जाम में बहुत ही इजीली तरीके से जो है डायमेंशंस को निकाल सकते हैं, आप लोगों को कोई भी इशू नहीं होगा। तो आपने देखा मैंने आप लोगों को यूनिट सिखाया, मैंने आप लोगों को डायमेंशन निकालना सिखा दिया है। अब हमें आज तीन कॉन्सेप्ट पढ़ने थे, यूनिट हम लोगों ने पढ़ लिया, डायमेंशन हम लोगों ने पढ़ लिया, अब सिर्फ हम लोगों को कुछ इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ने हैं। तो लगभग 50 के करीब मैं इंस्ट्रूमेंट आप लोगों को बताऊंगा। जो इंस्ट्रूमेंट बच जाएंगे उनको मैं आप लोगों को न्यूमेरिक, जो आज मैं आप लोगों को क्वेश्चंस कराने वाला हूं, एमसीक्यू कराने वाला हूं, उनके माध्यम से बता दूंगा। यूनिट मैंने आप लोगों को ज्यादा डिटेल में इसलिए नहीं बताई क्योंकि यूनिट के लिए हम लोगों को सभी चैप्टर्स को पढ़ना होता है। अब मैं एक लिस्ट दे सकता था कि रेजिस्टेंस का यूनिट होता है ओम, हीट का यूनिट होता है जूल, टेम्परेचर का यूनिट कैल्विन, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, रोमर, इस तरीके से electricity का करंट का जो है आपका एम्पियर, तो इस तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस का वोल्ट, पावर का वॉट, वर्क का जूल, एनर्जी का जूल, फोर्स का न्यूटन, मोमेंटम का। तो अलग-अलग से मैं एक पूरी लिस्ट नहीं आप लोगों को देना चाहता हूं, क्योंकि देखिए यूनिट को याद करने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप चैप्टर वाइज हर एक फिजिकल क्वांटिटी को पढ़िए, उसका फॉर्मूला देखिए, वह वेक्टर है कि स्केलर है वह देखिए, और साथ के साथ उसकी यूनिट को भी याद करिए। इसकी कोई लिस्ट बनाकर रट्टा मारने की कोई भी जरूरत आप लोगों को नहीं है। अब मैं आपको कुछ इंस्ट्रूमेंट बता रहा हूं, उन इंस्ट्रूमेंट को देखिए, देन उसके बाद मैं आप लोगों को प्रैक्टिस कराऊंगा कुछ क्वेश्चंस की। आइए अब हम देखते हैं यहां पर कुछ इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, तो एम्बाइबर्स हम एक एक करके इंस्ट्रूमेंट्स की बात करते हैं। अच्छा, ये इंस्ट्रूमेंट मैंने आप लोगों को हिंदी में इसलिए नहीं दिए हैं क्योंकि जो इनका नाम इंग्लिश में है वही इनका नाम हिंदी में भी। तो जैसे सबसे पहले नंबर पे हमें क्या दिया गया, एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर क्या होता है, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर करता है। ऐसी हमें दिया गया है दूसरे नंबर पे अल्टीमीटर। अल्टीमीटर क्या करता है, जैसे एरोप्लेन वगैरह हवा में उड़ रहे हैं तो उनकी जो शीर्ष लंबाई होती है यानी ऑल्टीट्यूड होता है उनको नापता है। जैसे हमने यहां पे लिखा है अमीटर। अमीटर क्या होता है, किसी भी सर्किट में जो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर रहा है उसको नापता है। फोर्थ नंबर पे आता है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर का कार्य क्या है, ये जो बहती हुई हवाएं होती हैं, एक होती है एयर जो रुकी हुई होती है और एक बहुत तेजी से बहती हुई उनको विंड कहा जाता है, तो विंड की जो स्पीड होती है उसको नापता है। फिफ्थ नंबर पे आता है हमारा ऑडियोमीटर। देखिए नाम से पता चला ऑडियो, तो किसी साउंड की इंटेंसिटी को ये नापता है। ठीक है, उसके बाद हमारा सिक्स नंबर पे आता है ऑडियोफोन। ऑडियोफोन जो होता है ये हम यूज करते हैं जो है इम्परफेक्ट सेंस ऑफ हियरिंग को सही करने के लिए ऑडियोफोन्स को इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमने कितने देख लिए अभी तक, हमने टोटल सिक्स इंस्ट्रूमेंट देख लिए हैं। सेवन नंबर पे आता है बैरोग्राफ। बैरोग्राफ क्या होता है, ये यूज किया जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की रिकॉर्डिंग के लिए। अगर बैरोग्राफ का मान लीजिए बहुत सडनली रीडिंग गिरने लगती है तो ये साइन किसका होता है, ये आंधी तूफान का साइन होता है। बैरोमीटर, अब बैरोग्राफ जैसे एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए था तो बैरोग्राफ के ही नाम पर बैरोमीटर भी पड़ा है, ये भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापता है। नाइन नंबर पे आता है बाइनोकुलर। तो बाइनोकुलर जो होता है, जो बहुत दूर ऑब्जेक्ट होते हैं उनको देखने के काम आता है। आपने देखा होगा जब आप कहीं घूमने फिरने जाते हैं तो आप बाइनोकुलर्स को इस्तेमाल करते हैं दूर दूर की पहाड़ियों के दर्शन करने के लिए।
ठीक है, अब हम बात करते हैं बोलोमीटर। तो जो हीट की रेडिएशन होती है उसको नापने के लिए बोलोमीटर का यूज होता है। Calorimeter, it is use to gauge how much heat a material emit या एब्जॉर्ब। यानी थर्मोडायनेमिक्स के अंतर्गत हम ये देखते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट कितनी हीट एब्जॉर्ब कर रहा है या कितनी हीट उत्सर्जित कर रहा है, एमिट कर रहा है। तो यह किससे नापा जाता है? कैलोरीमीटर से नापा जाता है। कार्ब्यूरेटर, कार्ब्यूरेटर आप जानते हो हमारी कार वगैरह में होता है। तो कार्ब्यूरेटर एक ऐसी जगह होती है जहां पर कंबशन होता है फ्यूल का एयर की उपस्थिति में, कार्ब्यूरेटर। इतने इंस्ट्रूमेंट समझ में आए आप सभी को। अब हम आगे बात करते हैं कार्डियोग्राम। तो कार्डियोग्राम नाम से पता चला है जो हमारे हार्ट का रिदम होता है उसको एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन प्रदान करा जाता है। तो हार्ट मोशंस के लिए कार्डियोग्राम को इस्तेमाल किया जाता है। कोरोनोमीटर, ठीक है, तो ये जो है it establish a location altitude on a ship. तो ये शिप पे इस्तेमाल किया जाता है ऑल्टीट्यूड्स का पता लगाने के लिए कौन सी शिप कहां पर है। फिर आता है हमारा सिनेमेटोग्राफी, नाम से पता चला है सिनेमा, सिनेमेटोग्राफी यानी ये फिल्म मेकिंग से संबंधित होगा, फोटोग्राफ्स वगैरह से संबंधित होगा। फिर हमारा आता है कैलोरीमीटर, एक था कैलोरीमीटर, यह है कोलोरीमीटर। ठीक है, आप लोग देख पा रहे हैं। चलिए मैं थोड़ा सा छूमंतर हो जाता हूं ताकि आप लोग इसे देख पाए। एम्बाइबर्स, तो कोलोरीमीटर किस लिए यूज होता है? ये एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि कलर की इंटेंसिटी को नापता है। फिर आता है कॉम्यूटेटर, तो ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है टू चेंज और remove direction of an electric current in dynamo is use to convert alternative current to direct current. यानी डायनामो एक जनरेटर की तरह ही है जो कि क्या कर रहा है, एसी को डीसी में बदल रहा है, तो उसमें ये इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल होता है। 18 नंबर पे आता है हमारा क्रिस्कोग्राफ। ठीक है, तो ये जो होता है प्लांट की ग्रोथ के लिए, जो प्लांट ग्रोथ कर रहा होता है उसको नापने के लिए आता है। तो अभी तक हमने कितने इंस्ट्रूमेंट देख लिए, हम लोगों ने 18 इंस्ट्रूमेंट देख लिए। आगे बात करते हैं 19 नंबर पे हमारा इंस्ट्रूमेंट आता है इलेक्ट्रोस्कोप। नाम से पता चल रहा है कि ये किसी भी सर्किट में या किसी भी ऑब्जेक्ट में इलेक्ट्रिक चार्ज है कि नहीं है उसको पता लगाने के लिए यूज होता है। एंडोस्कोप एक ऐसा यंत्र है, एक ऐसा डिवाइस है जो कि इंटरनल बॉडी की इमेजेस लेने के काम आता है और ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे काम करता है। फिर हम बात करते हैं फैदोमीटर की। तो फैदोमीटर समुद्र की जो गहराई होती है उसको नापने के काम आता है। गैल्वेनोमीटर जो होता है ये किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में जो इलेक्ट्रिक करंट बह रहा है उसको नापने के काम आता है। बिल्कुल अमीटर की तरह ही होता है। फर्क इतना है कि अमीटर जो है बड़े अमाउंट के करंट को नाप सकता है, लेकिन गैल्वेनोमीटर छोटे अमाउंट के ही करंट को नाप सकता है। साथ के साथ गैल्वेनोमीटर एक काम कर सकता है जो कि अमीटर नहीं करता है। गैल्वेनोमीटर आपको करंट की डायरेक्शन बता सकता है, अमीटर ऐसा नहीं करता है। फिर हमारा 23 नंबर पर आता है हाइड्रोमीटर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, very very important, most important, कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो जो लिक्विड होता है उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी को नापने में काम आता है, ठीक है। अच्छा, गैस की स्पेसिफिक ग्रेविटी को भी नापा जाता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी को, तो यह किस इंस्ट्रूमेंट से नापा जाता है वो मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा, उसके लिए मैंने एक क्वेश्चन सजाया हुआ है। तो अभी तक हमने टोटल 23 इंस्ट्रूमेंट देख लिए हैं। अब हम बात करते हैं किसकी, हाइड्रोफोन की। तो ये जो है अंडर वाटर साउंड को सुनने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमारा आता है हाइग्रोमीटर। तो हमारी जो वायु है, अभी जो हमारा एटमॉस्फेयर है, इसमें कितनी ह्यूमिडिटी है, आर्द्रता कितनी है, उसको नापने के काम आता है। कीमोग्राफ, तो कीमोग्राफ जो होता है आपको नाम से पता चला है, ये एक ग्राफिकल रिकॉर्ड है, है ना, जो कि हमारे ब्लड प्रेशर और हार्ट बीट के बीच में मूवमेंट को रिकॉर्ड करता है। ओके, आगे हमारा आता है लैक्टोमीटर। नाम से पता चल रहा होगा लैक्टोमीटर यानी ये मिल्क से रिलेटेड है। तो लैक्टोमीटर जो है वह मिल्क की प्योरिटी के डिसाइड करने के लिए यूज किया जाता है। फिर हमारा आता है मैनोमीटर। तो मैनोमीटर किसी भी प्रकार की गैस को मेजर करने के काम आता है। माइक्रोफोन, देखिए माइक्रोफोन लोग इस्तेमाल करते हैं, तो माइक्रोफोन एक तरीके से एम्पलीफायर की तरह काम करता है। ये साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलने की कोशिश करता है। फिर हमारा आता है माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप आप लोगों ने अपनी लेबोरेटरी में बहुत इस्तेमाल किया होगा। आशु सिंह जी गुड आफ्टरनून। तो ये क्या होता है, जो छोटे छोटे ऑब्जेक्ट होते हैं जिनको हम अपनी वेयर आईज से नहीं देख सकते, नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं, उनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का यूज किया जाता है। बात समझ में आ रही है? अब हमारा आता है 31 नंबर पर ओडोमीटर। देखिए ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो हमारी कार में या फिर हमारी बाइक्स वगैरह में लगी रहती है, जो हमें डिस्टेंस बताता है, है ना। जैसे अगर मान लीजिए कोई इंसान जो है कानपुर से दिल्ली जाता है तो उसकी डिस्टेंस कितनी है, तो वो अगर गाड़ी चला के जाता है तो उसकी कार में ही आ रहा होगा 500 के करीब। जय हिंद जी के सिंह जी, मैंने आपको पहले भी जय हिंद बोला था, सभी को गुड आफ्टरनून। अब बात आती है पेरिस्कोप। पेरिस्कोप क्या होता है? एक्चुअली पेरिस्कोप एक ऐसा यंत्र होता है जिसको पनडुब्बी वगैरह में इस्तेमाल किया जाता है, कुछ इस तरीके से होता है पेरिस्कोप, ठीक है। तो यहां पर जो है प्लेन मिरर लगे होते हैं, तो अगर हम यहाँ पे पनडुब्बी में समुद्र के अंदर हैं तो ऊपर अगर कोई ऑब्जेक्ट है, कोई शिप वगैरह है इस तरीके से, तो वह देखी जा सकती है। तो पेरिस्कोप हो गया। देखिए यहाँ पे लिखा है it is use to view object above the sea level, यानी सबमरीन जिनको हम बोलते हैं। फिर हमारा 33 नंबर पे आता है फोनोग्राफ। फोनोग्राफ एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि साउंड को प्रोड्यूस करता है। किसको प्रोड्यूस करता है? साउंड को।
आगे है हमारा अगला इंस्ट्रूमेंट फोटोमीटर। फोटोमीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि ल्यूमिनस इंटेंसिटी जो है सोर्स ऑफ लाइट की उसको कंपेयर करता है। एंड पोटेंशियोमीटर, पोटेंशियोमीटर तो पोटेंशियोमीटर जो होता है ये इलेक्ट्रिक मोटिव फोर्स को एक सेल में नापता है। क्लियर। फिर हमारा आता है पायरोमीटर। पायरोमीटर जो है वह काफी हाई टेम्परेचर को नापने के काम आता है। अच्छा, पायरोमीटर का यूज बिना टच किए हुए भी टेम्परेचर को नापने के काम आता है। अभी आपने देखा होगा कोविड के दौरान में डॉक्टर्स पायरोमीटर्स का इस्तेमाल किए करते थे, बिना टच किए जो है पेशेंट का टेम्परेचर ले रहे थे। तो बड़े अमाउंट में जो हाई टेम्परेचर्स होते हैं उनको मेजर करने के लिए और बिना टच किए हुए भी टेम्परेचर नापने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, पायरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। देखा आप लोगों ने। फिर हमारा अगला इंस्ट्रूमेंट यहां पर है रडार। ठीक है, हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं रडार। तो रडार तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं रडार क्या होता है। जैसे एरोप्लेन वगैरह उड़ते हैं तो उनको सिग्नल वगैरह में उनके एंगल वगैरह के डिटेक्शन के लिए रडार का इस्तेमाल होता है। रेडियोमीटर, तो रेडियोमीटर जो है ये क्या बताता है, ये मेजर करता है एमिशन ऑफ रेडिएंट एनर्जी, यानी किसी ऑब्जेक्ट से जो एनर्जी रेडिएंट हो रही है उसको नापने का काम आता है। रेन गेज, रेन गेज नाम से पता चल रहा है ये एक ऐसा एपरेटस है जो रिकॉर्ड करता है एक पर्टिकुलर एरिया में कितनी बारिश हुई। आपने न्यूज़ रिपोर्टर्स से कई बार सुना होगा कि इस क्षेत्र में जो है दो सेंटीमीटर बारिश हुई, इस क्षेत्र में तीन सेंटीमीटर बारिश हुई, तो वह कैसे बताते हैं, रेन गेज से ही इसको बताते हैं। फिर हमारा आता है रेक्टिफायर। रेक्टिफायर का काम क्या होता है, ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि एसी करंट को डीसी में बदलता है, रेक्टिफायर। ठीक है, the an instrument use for conversion of AC into DC. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रेक्टिफायर पे कई बार क्वेश्चन आया है। फिर यहां पर आता है रिफ्रैक्टोमीटर। रिफ्रैक्टोमीटर वर्ड किससे बना है, रिफ्रैक्शन से बना है। और रिफ्रैक्शन आप लोग जानते हैं जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो वह अपने पथ से विचलित हो जाता है, और इसी को माध्यम वन और माध्यम दो का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। तो रिफ्रैक्टोमीटर जो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को नापने के काम आता है। ठीक है, फिर आप देखते हैं जैसे सेकेराइड शुगर होती है ना, सेकेराइड शुगर, उसी से बना है सेक्रीमीटर। तो ये क्या है, किसी सॉल्यूशन में, विलयन में जो है शुगर के अमाउंट को पता लगाने के लिए आता है, तो सेकेराइड से वर्ड बना है। ऐसी लवण जो होते हैं, सॉल्ट जो होते हैं, उनसे ये वर्ड बना है। तो सेलिनिटी जो होती है वहां से वर्ड बना है सेलिनोमीटर। सिस्मोग्राफ जो है यह भी कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भूकंप आता है, जैसे अभी आपने देखा होगा कि लास्ट मंथ ही भूकंप आया है दिल्ली एनसीआर में, तो ये जो है अर्थक्वेक के जो शॉक्स होते हैं उनको नापता बताता है कि भाई रिएक्टर में ये इसका वैल्यू हमने नोट की है, इस तरीके से ये बताता है।
ठीक है, एम्बाइबर समझ में आ रही है सभी इंस्ट्रूमेंट। फिर हमारा अगला इंस्ट्रूमेंट आता है सेक्सटेंट। ये क्या होता है? It is use to navigate to find latitude of a place by measuring the elevation above horizon of the sun and another star. ठीक है, स्पेक्ट्रोमीटर, नाम से पता चल रहा होगा इसका संबंध किससे, स्पेक्ट्रम से होगा। तो ये यूज होता है इंटेंसिटी ऑफ लाइट, लाइट की जो इंटेंसिटी होती है उसको नापने के लिए। ठीक है, फिर हमारा क्या आता है? स्पेक्ट्रोस्कोप। स्पेक्ट्रोस्कोप तो ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि स्पेक्ट्रम को, लाइट के जो स्पेक्ट्रम्स होते हैं उनको एनालिसिस करने में काम आता है। आगे आता है स्पीडोमीटर। तो आप लोग तो जानते हैं स्पीडोमीटर क्या होता है। स्पीडोमीटर स्पीड नापेगा, हमारी बाइक्स और कार में लगा रहता है, तो ये व्हीकल्स की स्पीड को नापता है। फिर आता है स्फेरोमीटर। स्फेरोमीटर जो होता है it measure the curvature of surface. मान लीजिए अगर कोई सरफेस इस तरीके से कर्व में है तो उस कर्वेचर को नापने के काम आता है। सिफिग्नोमैनोमीटर ब्लड प्रेशर को नापने काम आता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आप लोगों के एग्जाम में आए। और डॉक्टर्स जो इस्तेमाल करते हैं हमारे इंटरनल ऑर्गन्स की आवाज़ को सुनने के लिए, जैसे फेफड़े, लंग्स वगैरह की आवाज़ को सुनने के लिए, हार्ट बीट को सुनने के लिए, तो उसके लिए स्टेथोस्कोप इस्तेमाल होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेथोस्कोप। फिर हमारा आता है यहाँ पर 53 नंबर पे टेकोमीटर। तो टेकोमीटर का काम क्या होता है? ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो यूज किया जाता है एरोप्लेन और जो मोटर बोट्स होते हैं उनकी स्पीड को नापने के लिए। फिर आता है हमारा टेलीस्कोप। टेलीस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है जो हमारे अंतरिक्ष में जो पिंड वगैरह हैं, जो तारे वगैरह हैं, उनको देखने के लिए, व्यूज करने के लिए इनको टेलीस्कोप बोला जाता है। तो ये इंस्ट्रूमेंट हम लोग देख चुके हैं। अभी हमारे और भी इंस्ट्रूमेंट बचे हैं। कितने इंस्ट्रूमेंट हो गए हमारे? 54 इंस्ट्रूमेंट हो गए हैं। फिर हमारा आता है अगला इंस्ट्रूमेंट थियोडोलाइट। थियोडोलाइट जो होता है it measure horizontal and vertical angle. तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल्स को मेजर करने के लिए थियोडोलाइट का यूज किया जाता है। थर्मामीटर बहुत सिंपल है, आप लोग जानते हैं थर्मामीटर से क्या होता है, मेडिकल लाइन में इसको इस्तेमाल किया जाता है टेम्परेचर वगैरह नापने के लिए। ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर क्या है, एक बहुत ही स्मॉल डिवाइस होती है जो कि एम्पलीफाई करती है करंट को और परफॉर्म करती है यूजली जो है थर्मोनिक वॉल्व के रूप में ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया जाता है। तो अभी तक हमने कितने पढ़ लिए, हम लोगों ने अभी तक 57 पढ़ लिए है ना। अब हमारा आता है 58 पे यूडोमीटर। यूडोमीटर क्या होता है, एक तरीके से बारिश को ही नापता है, तो इसको रेन गेज भी आप लोग बोल सकते हैं। एक पर्टिकुलर टाइम में जितना जो है परसिपिएशन, मतलब आप समझ रहे हैं भाप बन के उड़ना है, जैसे पसीना नहीं होता है उसमें परसिपिएट होता है वैसी, तो ये ओडोमीटर होता है। विस्कोमीटर जो होता है विस्कोसिटी को नापता है। विस्कोसिटी क्या होता है, एक पदार्थ का गाढ़ापन होता है। जैसे अगर आप पानी को फैलाते हैं तो जब वो एक सरफेस पर चलता है तो ये जो परतें होती हैं वे आपस में एक दूसरे का विरोध करती हैं, तो इसी को हम लोग विस्कोसिटी बोलते हैं। तो किसी भी लिक्विड की विस्कोसिटी को नापने के लिए विस्कोमीटर का यूज होता है। वोल्टामीटर जो होता है, जैसे मान लीजिए ये एक कंडक्टर है, इस कंडक्टर में आपने एक बैटरी लगा दी, तो जब आपने यहाँ बैटरी लगा दी तो एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है, तो यहाँ पर कुछ पोटेंशियल होगा, यहाँ पे कुछ पोटेंशियल होगा, उनका डिफरेंस बनता है पोटेंशियल डिफरेंस। तो दो पॉइंट में जो पोटेंशियल डिफरेंस बनता है दो पॉइंट के बीच में, वोल्टामीटर उसको नापता है। तो एम्बाइबर ये थी आज की क्लास जो कि आप लोगों ने पढ़ी। आइए रिकैप लेते हैं, बहुत छोटा सा रिकैप है। सबसे पहले हमने क्वांटिटी और फिजिकल क्वांटिटी पढ़ी, उसके बाद हम लोगों ने देखा कि वेक्टर क्वांटिटी होती है और स्केलर क्वांटिटी होती है। देन हम लोगों ने फंडामेंटल यूनिट्स पढ़ी और ड्राइव्ड यूनिट पढ़ी। हमने जो है सिस्टम पढ़े, एमकेएस सिस्टम, सीजीएस सिस्टम और एफपीएस सिस्टम पढ़ा। फिर उसके बाद हमने एसआई यूनिट पढ़ी। देन एसआई यूनिट के बाद हम लोगों ने जो है स्टेरेडियन और रेडियन यानी सप्लीमेंट्री एंगल्स को पढ़ा, और फिर हमने एस्ट्रोनॉमियल यूनिट्स को पढ़ा, पार्सेक हो गया, लाइट ईयर हो गया, इसको पढ़ा। देन हम लोगों ने डायमेंशन पढ़ी और हमने सात आठ एग्जाम्पल्स भी करे डायमेंशन के प्रैक्टिस की। और फिर अभी लगभग हमने 60 के करीब इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ लिए। अभी थोड़े से इंस्ट्रूमेंट और बचे हैं जो कि मैं आप लोगों को कैसे कराऊंगा, अभी एमसीक्यू कराऊंगा तो उनके माध्यम से बता दूंगा। तो एम्बाइबर ये थी हमारी क्लास। आइए अब हम 30 क्वेश्चंस की यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है, what is the fundamental unit of amount of substance. तो मैंने आप लोगों को क्या बताया था, मोल। तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर मोल होगा। तो प्लीज आप लोग आंसर थोड़ा सा जल्दी दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, what is the unit of electric resistance, यानी प्रतिरोध का आप लोगों को यूनिट बताना है। जैसे डाइन दिया है, फोर्स का होता है, पास्कल जो है प्रेशर का हो गया, जूल हीट का हो गया, तो ओम आप लोगों का क्या हो जाएगा आंसर, जो कि रेजिस्टेंस का यूनिट होता है। सिंपल। आगे हमें दिया गया what is the unit of physical quantity radioactivity. तो रेडियो एक्टिविटी का यूनिट क्या होता है, ये क्यूरी भी होता है, बेक्यूरल भी होता है। तो देखिए यहाँ पे रेडियन दिया गया है जो कि सप्लीमेंट्री एंगल है, स्टेरेडियन भी केल्विन टेम्परेचर के लिए। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर बेक्यूरल हो जाएगा। समझ रहे हैं आप सभी लोग, हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, बेक्यूरल होगा। ओके, अब हमारे सामने क्वेश्चन है tesla is the unit of, tesla किसका यूनिट है, dipole moment, magnetic flux, magnetic induction या फिर मैग्नेटिक फील्ड, बताइए। तो जब मैंने आप लोगों को electricity चैप्टर पढ़ाया था तब मैंने आप लोगों को जब मैग्नेटिक फील्ड बताया था तो मैंने बताया था मैग्नेटिक फील्ड का यूनिट क्या होता है, टेस्ला होता है। तो सिंपल जब जब हमने ये चैप्टर पढ़े हैं हम लोगों को हर एक फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट बताया गया है। अब जैसे पार्सेक की बात है तो पार्सेक जो है मैंने आपको बताया है ये सबसे लेंथ का बड़ा यूनिट होता है। तो लेंथ का होता है तो यहाँ डेंसिटी है छोड़ दीजिए, वॉल्यूम है छोड़ दीजिए, मास को छोड़ दीजिए, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर यहाँ पर लेंथ हो जाएगा।
<laughs> क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम किसका यूनिट होता है? देखो एक एंगस्ट्रॉम की वैल्यू जो होती है टेन टू द पावर माइनस के टेन मीटर होती है। तो मीटर किसका यूनिट होता है? आप लोग बहुत अच्छे जानते हैं, लेंथ का होता है। तो यहाँ टाइम, हाइट, डेंसिटी छोड़ दीजिए, हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा आंसर लेंथ हो जाएगा। कितना सिंपल है। अगर हमें चैप्टर्स हमने बहुत अच्छे से पढ़े हैं तो हम यूनिट्स के आंसर कितने आराम से दे पाएंगे। आपको एसआई यूनिट बतानी है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिक चार्ज की। तो इलेक्ट्रिक चार्ज, चार्ज का यूनिट क्या होता है? मैंने आपको क्या बताया था, जैसे वोल्ट तो पोटेंशियल डिफरेंस का हो गया, ओम रेजिस्टेंस का हो गया, वाट पावर का हो गया, तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा? हमारा आंसर कूलाम बन जाएगा। समझे आप लोग कितना सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the SI unit of temperature. Temperature की एसआई यूनिट क्या है? देखिए रोमर जो है ये स्केल की बात बोल रहा है, ना ही यहाँ पे कैंडला होगा ना ही एम्पियर होगा। तो टेम्परेचर का एसआई यूनिट क्या है? केल्विन है। क्लियर, बहुत सिंपल है। अगर हम लोगों ने ये चैप्टर्स पढ़े होंगे हीट वगैरह में तो हमें ये पता होगा। नेक्स्ट है एसआई यूनिट ऑफ प्रेशर, तो पास्कल है, एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट का है, ओम रेजिस्टेंस का है, वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस का है। तो देखिए हमें आंसर मिल गया। तो ये एक तरीके से क्या है, फैक्ट बेस्ड पे है। तो अगर हम जैसे जैसे चैप्टर पढ़ते हैं और फिजिकल क्वांटिटीज को पढ़ते जाते हैं, कॉन्सेप्ट को क्लियर करते जाते हैं, तो हमें उनके यूनिट्स ऑटोमेटिकली ही याद होते चले जाते हैं। अब जैसे यहां दिया गया hertz is SI unit, hertz किसका एसआई यूनिट है बताइए? जैसे एनर्जी का जूल हो गया, प्रेशर का पास्कल हो गया, फोर्स का न्यूटन हो गया, तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए उतनी देर से मैं आप लोगों के बहुत क्वेश्चंस के आंसर दे चुका हूं, अब आप लोगों को भी आंसर देना है। बताइए हर्ट्ज किसका यूनिट है? मैं तब तक पानी पी रहा हूं, जल्दी से आंसर बताइए। ओके सक्षम, आपका आंसर बिल्कुल सही है, फ्रीक्वेंसी, वेरी गुड जी। तो ऑलमोस्ट सभी का आंसर सही आया है। ये फ्रीक्वेंसी का यूनिट है। ये किसका यूनिट है? फ्रीक्वेंसी का।
आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, which of the following is the instrument used in submarine to view object above sea level. Okay, मैंने आपको क्या बताया था, जो सबमरीन होती है, पनडुब्बी होती है, उसके अंदर अगर कोई व्यक्ति बैठा है और वो बाहर की जैसे किसी शिप को देखना चाहता है या किसी पहाड़ वगैरह को देखना चाहता है तो वो कैसे देखेगा? पेरिस्कोप से देखेगा। मैंने बताया था, याद आ रहा है आप लोगों को, वह किससे देखेगा? पेरिस्कोप से। तो पाइलियोमीटर भी यहाँ पर गलत हो गया, हाइप्सोमीटर भी यहाँ पर गलत हो गया, ऑन्डोमीटर भी यहाँ पर क्या हो गया, गलत हो गया। तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या होगा? हमारा आंसर पेरिस्कोप। ओके, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, which of the following device is used to measure wind speed. तो विंड स्पीड तो यहाँ पे दिया है स्पेक्ट्रोमीटर, स्पीडोमीटर स्पीड के लिए होता है, स्पेक्ट्रोमीटर जो है स्पेक्ट्रम के लिए हो गया। तो यहाँ पर होगा एनीमोमीटर। एनीमोमीटर आप लोगों का क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या बनेगा, एम्बाइबर्स एनीमोमीटर बनेगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है एन यूडियोमीटर मेजर। एक यूडियोमीटर क्या नापता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापता है, है ना। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को तो ये नापेगा ही नहीं जी, तो उसको छोड़ देते हैं। उसके लिए तो बोरोमीटर होता है, टाइम भी नहीं होगा, वेपर प्रेशर भी नहीं होगा। एक्चुअली क्या होता है, अगर मैं बताऊं, यूडियोमीटर जो होता है, जैसे गैसों का जो मिक्सचर होता है वो अपना जब वॉल्यूम चेंज कर रहा होता है तो उस वॉल्यूम को चेक करने के लिए यूडियोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो हम यहां पर वॉल्यूम ऑफ गैसेस लगा सकते हैं, गलत नहीं होगा, हमारा आंसर सही होगा जी, है ना। आगे चलते हैं हम लोग। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Beaufort scale is used measure. Beaufort पैमाना जो होता है किसके लिए? एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए, ऑल्टीट्यूड ऑफ माउंटेन के लिए, या विंड वेलोसिटी के लिए। एक्चुअली क्या होता है, जैसे सी लेवल है, आप देखना तो सी लेवल पर हवाएं कितनी तेज हैं। आपने देखा होगा कई बार मौसम विज्ञान वाले जब बताते हैं कि जी समुद्री तल से इतनी तेज हवाएं चल रही हैं, तो वह कैसे नापते हैं? वो इसी से नापते हैं, ब्यूफर्ट से ही नापते हैं। तो हमारा आंसर यहां पर विंड वेलोसिटी होना चाहिए। क्या होना चाहिए? विंड वेलोसिटी हमारा आंसर होना चाहिए। And next question is, which instrument is used for photography the sun. सूर्य की फोटोग्राफी के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? गैल्वेनोमीटर आप लोगों को पता ही है किस लिए, इलेक्ट्रिक करंट को नापने के लिए, है ना। पोटेंशियोमीटर जो है, और यहां पे दिया गया है हम लोगों को स्पेक्ट्रोफोटोमीटर तो ये स्पेक्ट्रम के लिए हो गया, तो ये होगा ग्राफ, इसके लिए होगा, डी होना चाहिए, डी सही होना चाहिए। जी हाँ, डी हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है the instrument use for measuring air pressure. तो एयर प्रेशर किससे नापेंगे आप बताइए? हाइग्रोमीटर से, थर्मामीटर से तो टेम्परेचर होगा, है ना, तो हाइग्रोमीटर भी नहीं होगा। ये जो है हमारे वायुमंडल में जो आर्द्रता होती है, ह्यूमिडिटी होता है, उसके लिए हो गया। एनीमोमीटर से विंड की स्पीड देखी जाती है, तो ये विंड स्पीड के लिए। लेकिन जो हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है उसी को हम एयर प्रेशर भी बोल सकते हैं, तो बोरोमीटर से ये नापा जाता है, बैरो भी बोल सकते हैं, बोरोमीटर भी बोल सकते हैं। तो ये क्या आ जाएगा आंसर, बैरोमीटर आ जाएगा। Next one is which instrument is use to measuring humidity of atmosphere. अभी मैंने आप लोगों को बताया था वायुमंडल की आर्द्रता नापने के लिए आप किसको, तो बैरोमीटर को तो हम लोग इस्तेमाल करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए, एनीमोमीटर को हम लोग इस्तेमाल करते हैं विंड की स्पीड के लिए, थर्मामीटर हम लोग टेम्परेचर के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो हमारा जो एटमॉस्फेयर है उसमें कितनी ह्यूमिडिटी है वह हाइग्रोमीटर से नापी जाती है। किससे नापी जाती है? हाइग्रोमीटर से। तो एम्बाइबर्स मैं ये आंसर लगा देता हूं यहां पर, हाइग्रोमीटर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, which of the following pairing is incorrect. Okay, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो हाइग्रोमीटर जो हो गया वाटर वेपर के लिए हो गया एटमॉस्फेयर पे, ये सही है। लैक्टोमीटर जो है ये मिल्क के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि यहाँ पे स्पेसिफिक ग्रेविटी बोली है, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी किसी लिक्विड की हाइड्रोमीटर से नापी जाती है, तो यही गलत हो गया, हमें फॉल्स देखना था। एनीमोमीटर जो है विंड की स्पीड सही है, सिस्मोग्राफ जो है अर्थक्वेक ये भी सही है, तो सी और डी तो सही है। तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन फॉल्स में आ रहा है, वो है बी। वह क्या है? बी है। And next question is an anemometer measure which of the following. Anemometer किसको नापेगा? लाइट की स्पीड को? नो। विंड की स्पीड को, या फिर वाटर करंट मतलब जो बहती हुई धारा होती है नदी वगैरह में जो धारा बहती है उन्हें, या सैटेलाइट को? नहीं। तो ये विंड की स्पीड को नापता है एनीमोमीटर, है ना। ये किसके लिए इस्तेमाल होगा? एनीमोमीटर विंड की स्पीड के लिए इस्तेमाल होगा। तो हम आंसर यहां पर मार्क कर देते हैं। And next one is instrument for measuring low temperature. Low temperature मतलब जो माइनस में होते हैं, तो इसके लिए क्रायोमीटर होता है। डायगोमीटर भी नहीं होगा, क्रोमेटो भी नहीं होगा, तो क्या होना चाहिए लो टेम्परेचर के लिए? तो क्रायोमीटर होता है।
जी। आगे क्या है हमारा अगला क्वेश्चन? अगला क्वेश्चन है device use for detection and measurement of all type of radiation. जैसे अल्फा बीटा गामा रेडिएशन हो रही है, विकिरण क्या होते हैं जिसमें अल्फा बीटा गामा रेडिएशन निकलते हैं, तो उनका पता लगाने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है। तो यहाँ पर दिया गया गीगर काउंटर, ये सही है, गीगर काउंटर होगा। पोलरीमीटर भी नहीं होगा, कैलोरीमीटर भी नहीं होगा, रेडियोमीटर भी नहीं होगा, तो ये गीगर काउंटर होगा। वेरी गुड। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या बनेगा? एम्बाइबर्स, हमारा करेक्ट आंसर गीगर काउंटर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है which device is use to measure the depth of ocean. महासागर की गहराई नापने के लिए आप किस उपकरण का यूज करेंगे? लेक्सोमीटर भी नहीं होगा, नैनोमीटर भी नहीं होगा, तो ये फैदोमीटर। हाइड्रोमीटर मैं आप लोगों को बता ही चुका हूं, हाइड्रोमीटर लिक्विड की डेंसिटी के लिए होता है, तो ये फैदोमीटर होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया था, फैदोमीटर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमें बोला गया है instrument for measuring blueness of sky या ओशन कॉर्ड। आकाश या समुद्र का नीला रंग नापने के लिए आप किस इंस्ट्रूमेंट को यूज करेंगे? देखिए स्कैटरिंग की वजह से आकाश का नीला रंग हमें महसूस होता है, समुद्र का नीला रंग हमें महसूस होता है, लेकिन यहां से हमसे इंस्ट्रूमेंट पूछा गया है, तो ये होता है साइनोमीटर। ठीक है, ना तो वैदीमीटर होगा, ना तो सेरेनोग्राफ होगा, ना ही बोरोमीटर होगा, यह होगा साइनोमीटर। करेक्ट आंसर यहां पर क्या बनेगा? एम्बाइबर्स साइनोमीटर बनेगा। एंड अगला क्वेश्चन है instrument for measuring time is called. समय को मापने के लिए कौन सा यंत्र इस्तेमाल किया जाता है? बताइए, समय को नापने के लिए कौन सा यंत्र इस्तेमाल किया जाएगा? बताइए, जल्दी से बताइए, तब तक मैं पानी पी रहा हूं, आप आंसर दीजिए इसका। ठीक है, तो जैसे आपने अभी देखा, अभी डायगोमीटर भी आप लोगों का आया था, डायगोमीटर। तो डायगोमीटर क्या था तो मैं आपको बता देता हूं। डायगोमीटर दो बार आ गया है तो आप लोगों का इंटरेस्ट जाग गया है। तो डायगोमीटर हमारा सिंपल है, तो ये एक तरीके से इलेक्ट्रोस्कोप इसे बोल सकते हैं आप, इलेक्ट्रोस्कोप यानी ये मेजर करता है अमाउंट ऑफ electricity सिटी जो ट्रांसमिट हो रही है, ट्रांसमिटेड बाय डिफरेंट बॉडी, यानी अलग-अलग बॉडी से जो electricity ट्रांसमिट हो रही है उसको ये नापता है। तो ये तो नहीं होगा। एनीमोमीटर बता ही चुका हूं मैं आप लोगों को कि एनीमोमीटर जो है विंड की स्पीड के लिए होता है। अब बात आती है ड्यूरोमीटर की। ड्यूरोमीटर क्या है? तो जैसे रबड़ और प्लास्टिक वगैरह होती है ना, तो उसकी हार्डनेस के लिए होता है ये। रबड़ और प्लास्टिक जो होती है, है ना, जैसे रबड़ हो गया, प्लास्टिक हो गया, ये सब मटेरियल होते हैं, तो इनकी हार्डनेस के लिए होता है ये। तो ये भी हो गया। तो हमारा एक ही ऑप्शन बचता है और वह ऑप्शन क्या है? वह ऑप्शन है क्रोनोमीटर। एक मिनट दीजिएगा मुझे, स्लाइड चेंज होने में दिक्कत हो रही है। हाँ हो गई। तो ये हो गया हमारा क्रोनोमीटर। तो मोस्टली हम लोगों ने सभी के आंसर देख लिए हैं। अभी हमारे टोटल क्वेश्चन थर्टी थे, कुछ क्वेश्चंस और बचे हुए हैं जहां पर आप लोगों को प्रॉब्लम है तो आप लोग इसी तरीके से पूछ सकते हैं। अगर आपको किसी और ऑप्शंस को भी डिटेल में जानना है तो आप पूछ लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो क्रोनोमीटर, ओके। आगे हमें क्या बोला गया, which device is use to measure earthquake. Endoscope जो होता है हमारे बॉडी के अंदर के जो ऑर्गन्स होते हैं उनकी इमेजेस लेने के लिए होता है। थर्मामीटर टेम्परेचर के लिए होता है। सोनोग्राफ आप लोग जानते हैं, सोनोग्राफी में इस्तेमाल होता है। तो सेस्मोग्राफ जो होता है ये रिएक्टर पैमाने को बताता है, भूकंप की तीव्रता को बताता है। तो हमारा आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। And next is instrument for measuring light intensity, माफ कीजिएगा मैं गलत बोल गया, instrument for measuring light intensity is called, प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए ल्यूसीमीटर, यही होगा आंसर। क्रायोमीटर जो है कम टेम्परेचर के लिए होता है नापने के लिए। साइनोमीटर मैं आपको बता चुका हूँ, समुद्र नीला होता है, आसमान नीला होता है, उसको नापने के लिए। बोरोमीटर जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए होता है। तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, ल्यूसीमीटर। ल्यूसीमीटर जो है किसी लाइट की इंटेंसिटी को नापता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, instrument use for measuring specific gravity is called. देखिए इन्होंने ऐसा तो बोला नहीं कि स्पेसिफिक ग्रेविटी लिक्विड की है कि गैस की है। विशिष्ट गुरुत्व को नापने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले डिवाइस को बताइए। तो बेदी मीटर यहां पर दिया गया है, क्रायोमीटर आप लोगों को दिया गया है, एरियोमीटर आपको दिया गया है और साइमोमीटर आप लोगों को दिया गया है। बताइए क्या इसका आंसर होगा? देखिए वैसे तो अगर हम बात करते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी किसकी, लिक्विड की, तो इसके लिए तो मैंने आप लोगों को अभी बताया भी था हाइड्रोमीटर की बात होती है। लेकिन अगर हम स्पेसिफिक ग्रेविटी एयर की बात करें तो हम एरोमीटर को इस्तेमाल कर सकते हैं एयर के केस में। तो फिलहाल इन्होंने ऐसा तो कुछ बोला ही नहीं है कि लिक्विड है कि एयर है, गैस है, तो हम लोग यहाँ पर एरोमीटर को आंसर लगा सकते हैं। क्रायोमीटर मैं आप लोगों को बता ही चुका हूं, जो कम टेम्परेचर होते हैं, माइनस वगैरह में होते हैं, उनको नापने के काम आता है। अब आप मुझे बताइए बेदीमीटर किस लिए काम आता है? मैंने आपको बताया भी था अभी थोड़ी देर पहले। तो जो ओशन वगैरह होते हैं ना, उनकी गहराई वहराई को नापने के लिए काम आता है। तो ये भी हमारा आंसर हो गया, लेक हो गया, ओशन हो गया, तो इन सबको नापने के काम आता है, इनकी गहराई वगैरह। ठीक है हमारे बस हम आगे चलते हैं। तो हमारा आंसर हमको मिल चुका है, इसको यहाँ पर हम लोग मार्क कर देते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिजिकल क्वांटिटी जो है सीमन किसकी है? इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल की, इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की, मैग्नेटिक फ्लक्स की, या फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो ये इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की होती है सीमन। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है the instrument use to measure blood pressure. बताया था आपको सिफिग्नोमैनोमीटर होता है, है ना, तो ये क्या हो जाएगा? सिफिग्नोमैनोमीटर हो जाएगा। एंड अगला क्वेश्चन है और आज का आखिरी question, instrument for measuring rainfall. तो ल्यूसीमीटर मैं आप लोगों को बता ही चुका हूँ, प्रकाश की इंटेंसिटी के लिए हो गया। तो ये होगा हाइटोमीटर या फिर हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर मैंने आपको बताया ये आर्द्रता के लिए होता है, जो हमारा एटमॉस्फेयर होता है उसमें ह्यूमिडिटी के लिए होता है। तो ये होता है हाइटोमीटर। ये क्या होता है? हाइटोमीटर होता है, जो कि रेनफॉल को नापता है, हाइटोमीटर। ठीक है, तो एम्बाइबर ये थी आज की क्लास जो कि आप लोगों ने पढ़ी, जिसमें मैंने आप लोगों को यूनिट, डायमेंशन और इंस्ट्रूमेंट पढ़ाए और थर्टी क्वेश्चंस की आप लोगों को प्रैक्टिस कराई। अब नेक्स्ट वीक से मैं आप लोगों के लिए जो क्लास ला रहा हूं, एक क्लास हमारी ट्यूसडे को होगी जो कि पांच बजे से होगी, और एक क्लास हमारी फ्राइडे को होगी जो कि दो बजे की होगी। और हर क्लास में मैं आपको फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराने वाला हूं, यानी एक वीक में आप लोगों के हंड्रेड क्वेश्चंस जो हैं रेडी हो जाएंगे। तो देर किस बात की है, आप लोग अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारी एप्लीकेशन Embibe को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर में जाके, या फिर सिंपल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, आप लोगों को हमारी एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। हमारी एप्लीकेशन पे बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं जिन्हें आप फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं और अपने कॉन्सेप्ट को बिल्डअप कर सकते हैं। प्रैक्टिस फीचर पर आप हमारी एप्लीकेशन पर जाएंगे तो वहां पर आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस एआई की हेल्प से कर सकते हैं और वहां पर सॉल्यूशन आपको रिटर्न में भी मिलेंगे और वीडियो सॉल्यूशन भी मिलेंगे, जिससे आप लोग अपना कॉन्सेप्ट और भी ज़्यादा क्लियर कर सकते हैं। टेस्ट फीचर पर आप जाएंगे तो वहां पर फुल लेंथ के टेस्ट भी पड़े हुए हैं, प्रीवियस ईयर के टेस्ट भी हैं, जिस पेपर को आप दे रहे हैं उसी के प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, और साथ के साथ सब्जेक्ट वाइज भी टेस्ट है, और आप अपना टेस्ट खुद भी क्रिएट कर सकते हैं हमारे Embibe की एप्लीकेशन पर। तो एम्बाइबर्स, आज की क्लास मैं यहीं पे खत्म करता हूं। जल्दी मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, keep imbibing because imbibing is better than learning.
Keep imbibing. We believe in you.